ओए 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 भाई अभी अभी मुझे डेजा चू हुआ। वो पता है क्या? क्या आपको फुकरे थ्री मूवी नहीं देखनी चाहिए? बहुत ही भारी मन के साथ मुझे ये एक एक आपको जो बात बतानी है वो ये है कि फुकरे थ्री मत देखो मत देखो मत देखो। मुझे बहुत दुख है इस बात का कि फुकरों ने फुकरापंती करने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो इतनी फुकरापंती कर दी कि वो एक हद पे आके ना बेवकूफी लगने लगी। अब भाई आप अपनी बेवकूफियों को हंसी ठिठोलियों का नाम दोगे तो यही होगा ना। Hi guys, welcome back to Filmee Keeda channel and this is Filmee Boy representing the review of Fukrey 3। मैं आज वो मूवी देखकर आया हूं जिसकी पिछली दो इंस्टॉलमेंट्स मुझे बहुत पसंद थी। फर्स्ट का तो कोई जवाब ही नहीं है, लाजवाब है। और मैंने पहले भी ये बात कही है कि जब भी कोई एक नई मूवी बनती है जिसका एक नया इंस्टॉलमेंट बनता है और नया पार्ट बनता है तो फर्स्ट पार्ट या प्रीसीडिंग पार्ट हमेशा बेटर होता है। और यही कहानी फुकरे थ्री के साथ भी है। फुकरे थ्री में जो सबसे गंदी बात मुझे लगी है कि जबरदस्ती की स्टोरी को इन्होंने मिला के बनाने की कोशिश की है और जबरदस्ती इन्होंने आपको हंसाने की कोशिश की है। इससे ज्यादा तो हमारे आयुष्मान खुराना जी ने हंसा दिया था ड्रीम गर्ल टू में, जहां हर दो मिनट पे पंच ही पंच थे। मतलब वहां ज्यादा हंसी थी, यहां कम हंसी है। हाँ, लेकिन ऐसा नहीं है कि फुकरे थ्री में कुछ अच्छा नहीं है। हाँ अच्छा है भाई। चूचा ने जो क्या कमाल मचाया है भाई। आप ये मान के चलो कि पूरी मूवी अगर आप देखने जाओ ना तो वरुण भाई के लिए देखने जाओ। भाई वरुण भाई ना सबसे ही बेस्ट काम किया उन्होंने, पंकज त्रिपाठी से भी अच्छा काम किया है यार। मतलब मैं तो देख के दंग रह गया कि यार बताओ ये लड़का पंकज त्रिपाठी जैसे वेटरन एक्टर पे भी भारी पड़ रहा है। पुलकित सम्राट अपने वही सेम पिच पे चल रहे हैं। और एक दुख मुझे और भी है वो ये कि यार भोली पंजाबन जो एक कैरेक्टर था, जो एक मैस्कुलिनिटी जो उस कैरेक्टर में दिखती थी, जिसे देख के लगता था आहा जलवा और तहलका चलता हुआ आ रहा है, वो उन्होंने पार्ट दर पार्ट खत्म कर दिया। फर्स्ट पार्ट में जैसी भोली पंजाबन थी, सेकंड पार्ट में वो और दबी, थर्ड पार्ट में वो और दब गई है, जिसकी वजह से मतलब मुझे बहुत ज्यादा ही दुखी है, मतलब दुख है इस बात का। तो ओवरऑल मूवी में कुछ ना कोई बहुत अच्छी कहानी है, बेसर पैर की कहानी बना दी है जिसको एक सोशल मैसेज के साथ जोड़ने की कोशिश की गई है। और वहीं गाने आपके ठीक हैं तो उनके लिए वैसे भी कोई नहीं देखने जाना चाह रहा था। लेकिन अगर आप उस फिल्म को देखना चाहते हो एक बार भी, मैं आपका दिल नहीं तोड़ना चाहता, एक बार अगर आप जाना चाहते हो तो फुकरा भाई हमारे वरुण भाई हैं, उनके लिए चले जाओ देखने। उसके अलावा इस पूरी फिल्म में कुछ नहीं है भाई। चूचा नहीं कमाल मचाया है, बाकी सब बर्बाद है। तो मेरी तरफ से इस फिल्म को पांच में से दो स्टार। नमस्कार।